C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। केवल खेल के लिए। एक, पाइथागोरियन त्रिकों के बारे में कुछ और। हम पाइथागोरियन त्रिकों यानी पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स को एक प्रकार दो एम एम वर्ग घटा एक, एम वर्ग जमा तीन से लिखना समझ चुके हैं। एक पाइथागोरियन त्रिक ए बी सी का अर्थ ए वर्ग जमा बी वर्ग बराबर है सी वर्ग है। यदि हम दो प्राकृत संख्याओं m और n का प्रयोग करें, जहाँ m n से बड़ा है तथा a बराबर है m वर्ग घटा n वर्ग, b बराबर है दो एम एन और c बराबर है m वर्ग जमा n वर्ग लें, तो हम देख सकते हैं कि c वर्ग बराबर है a वर्ग जमा b वर्ग। इस प्रकार m n से बड़ा है के साथ हम m और n के विभिन्न मानों के लिए प्राकृत संख्याएँ a, b, c ऐसी बना सकते हैं कि वे पाइथागोरियन त्रिक बनाएँ। उदाहरणार्थ m बराबर है दो, n बराबर है एक लीजिए, तब a बराबर है m वर्ग घटा n वर्ग बराबर है तीन, b बराबर है दो एम एन बराबर है चार, c बराबर है m वर्ग जमा n वर्ग बराबर है पांच, एक पाइथागोरियन त्रिक है। इसकी जांच कीजिए, m बराबर है तीन, n बराबर है दो के लिए हम प्राप्त करते हैं a बराबर है पांच, b बराबर है बारह, c बराबर है तेरह, जो पुनः एक पाइथागोरियन त्रिक है। M और n के कुछ और मान लीजिए तथा इस प्रकार के और अधिक त्रिक जनित कीजिए। दो, जब पानी जमता है तो उसके आयतन में चार प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है। 221 सेंटीमीटर घन बर्फ बनाने के लिए कितने पानी की आवश्यकता होगी? तीन, यदि चाय का मूल्य 20 प्रतिशत बढ़ जाए तो उसकी खपत में कितने प्रतिशत की कमी की जाए कि उस पर होने वाले व्यय में कोई वृद्धि ना हो। पृष्ठ संख्या 288। चार, समारोही पुरस्कार यानी सेरेमनी अवार्ड्स उन्नीस सौ अट्ठावन में प्रारंभ हुए। तब पुरस्कार जीतने के लिए 28 श्रेणियां थीं। उन्नीस सौ तिरानवे में इक्यासी श्रेणियां थीं। एक, उन्नीस सौ अट्ठावन में दिए पुरस्कारों की संख्या उन्नीस सौ तिरानवे के पुरस्कारों की संख्या का कितने प्रतिशत है? दो, उन्नीस सौ तिरानवे में दिए पुरस्कारों की संख्या उन्नीस सौ अट्ठावन के पुरस्कारों की संख्या का कितने प्रतिशत है?
पाँच, भंवरों के झुंड में से एक बटा पंद्रहवां भाग कदम्ब के फूल पर जा बैठा। एक बटा तीन सिलिंघिरी के फूल पर तथा इन दो संख्याओं के अंतर का तिगुना उड़कर कुटज के पुष्प पर जा बैठा। तब झुंड में केवल दस भंवरे ही रह गए। झुंड में प्रारंभ में कितने भंवरे थे? ध्यान दीजिए कि कदम्ब, सिलिंघिरी और कुटज फूलों के पेड़ हैं। यह समस्या बीज गणित के एक प्राचीन भारतीय ग्रंथ में से ली गई है। छह, किसी वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए शेखर ने वर्ग के क्षेत्रफल का सूत्र प्रयोग किया, जबकि उसके मित्र मरूफ ने वर्ग के परिमाप का सूत्र प्रयोग किया। आश्चर्य की बात है कि दोनों के उत्तर संख्यात्मक रूप से एक ही थे। मुझे बताइए कि जिस वर्ग पर वे कार्य कर रहे थे, उसकी भुजा की इकाइयों की संख्या क्या है? सात, एक वर्ग का क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से अपनी भुजा के छह गुने से कम है। ऐसे कुछ वर्गों की सूची बनाइए जिनमें ऐसा होता है। आठ, क्या यह संभव है कि लंब वृत्तीय बेलन का आयतन संख्यात्मक रूप से उसके वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल के बराबर होगा? यदि हां तो बताइए कब। नौ, लीला ने अपने जन्मदिन पर कुछ मित्रों को चाय पर आमंत्रित किया। उसकी मां ने परोसने के लिए एक मेज पर कुछ प्लेट और कुछ पूरियाँ रख दीं। यदि लीला प्रत्येक प्लेट में चार पूरियाँ खाती है तो एक प्लेट खाली रह जाती है। यदि वह प्रत्येक प्लेट में तीन पूरियाँ रखती है तो एक पूरी बच जाती है। मेज पर रखी हुई प्लेटों और पूरियों की संख्या ज्ञात कीजिए। दस, क्या ऐसी कोई संख्या है जो अपने घन के बराबर है परंतु अपने वर्ग के बराबर नहीं है? यदि हां, तो वह संख्या ज्ञात कीजिए। ग्यारह, संख्याओं एक से बीस तक को एक पंक्ति में इस प्रकार व्यवस्थित कीजिए कि किन्हीं दो आसन्न संख्याओं का योग एक पूर्ण वर्ग हो। उत्तरमाला दो दो सौ बारह एक बटा दो सेंटीमीटर घन, तीन सोलह दो बटा तीन प्रतिशत, चार एक चौंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत, दो दो सौ नवासी प्रतिशत, पाँच एक सौ पचास, छः चार इकाइयाँ, सात भुजा बराबर है एक दो तीन चार पाँच इकाइयाँ, आठ।
हाँ, जब त्रिज्या बराबर है दो इकाइयाँ। नौ, पूरियों की संख्या बराबर है सोलह, प्लेटों की संख्या बराबर है पाँच। दस घटा एक, ग्यारह। एक तरीका यह है एक तीन छः उन्नीस सत्रह आठ, कोष्ठक में एक जमा तीन बराबर है चार, तीन जमा छः बराबर है नौ इत्यादि। कुछ और तरीकों से प्रयास कीजिए। यह पुस्तक यहीं समाप्त होती है। अभी आप सुन रहे थे केवल खेल के लिए। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.